android development के noob to pro video series के अंदर आपको फिर से स्वागत है। प्रीवियस वीडियोस के अंदर हम लोगों ने एसक्यूएलाइट के बारे में सीखा था कि कैसे जो है हम लोग टेबल क्रिएट कर सकते हैं, उसके अंदर डेटा को इंसर्ट कर सकते हैं, डेटा को अपडेट कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। तो आज हम लोग सीखेंगे कैसे जो है हम लोग डेटा को शो कर सकते हैं एज ए लिस्ट। तो यहाँ पर हम लोग Recycler View का यूज करने वाले हैं, उसके लिए हम लोग एडाप्टर भी बनाएंगे। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं बिना कोई देरी के। अभी हम लोग आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। अभी हम लोग अपना जो एंड्रॉइड स्टूडियो उसको ओपन कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर ही हमारा सारे काम होता है। तो हमारा जो प्रीवियस प्रोजेक्ट था, जो SQLite tutorial था, वो ओपन हो रहा है। इसके अंदर पहले से हम लोग बहुत सारी चीज़ें इंप्लीमेंट कर चुके हैं, जहाँ पे हम लोगों ने कैसे जो है डेटा एंट्री कर सकते हैं, कैसे टेबल क्रिएट कर सकते हैं, उसके अंदर डेटा एंट्री कर सकते हैं, डेटा को अपडेट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, सारे चीज़ों को हम लोग एक्सप्लेन किया था। अगर आप लोगों ने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लेना, उससे आप लोगों का जो एसक्यूएलाइट है उसका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर हम लोगों ने पूरा एसक्यूएलाइट को बहुत ही डिटेल्स में डिस्कस किया है। तो यहाँ पर हम लोगों ने मेन एक्टिविटी के अंदर क्या किया था, इसके अंदर हम लोगों ने किया था कैसे हम लोग डेटा को इंसर्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो अपडेट एक्टिविटी है इसके अंदर हम लोग डेटा को कैसे अपडेट कर सकते हैं उसके बारे में सीखा था, और डिलीट एक्टिविटी के अंदर कैसे डेटा को डिलीट कर सकते हैं आईडी को आइडेंटिफाई करके, वो भी सीखा था। तो आज जो जितने भी डेटा है हमारे डेटाबेस के अंदर, मतलब SQLite Database के अंदर, वो कैसे शो करवा सकते हैं एज ए लिस्ट, वो भी हम लोग देख लेंगे। तो इसके लिए हम लोग को दो तीन चीज़ें तो करना ही पड़ता है, क्योंकि हम लोग Recycler View बनाने वाले हैं। इसके कारण से हम लोग को एक लेआउट बनाना पड़ेगा, सैम्पल लेआउट, ठीक है, उसको बनाना पड़ेगा। उसके लिए एक रिसाइकल एडाप्टर बनाना पड़ेगा, फिर हम लोग जो है अपना जो डेटा है उसको फेच कर पाएंगे। पहले तो हम लोग आ जाएंगे हमारे डीबी हेल्पर के अंदर। इसके अंदर हम लोग डेटाबेस का सारे कोड लिखे हैं, कैसे हम लोग अपडेट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो, ऐसे हम लोग क्रिएट कर सकते हैं टेबल को। उसके बाद टेबल के अंदर डेटा इस फंक्शन से हम लोग का इंसर्ट हो रहा है। अगर आप लोगों ने जो है प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया तो प्लीज़ प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लो। उसके बाद ये फंक्शन से हमारा जो डेटा है उसको अपडेट कर सकते हैं, और ये वाला डेटा, ये वाला जो फंक्शन है इससे हम लोग डेटा को डिलीट कर सकते हैं हमारा जो आईडी है उसके थ्रू। तो ये जो आईडी है उसके थ्रू हम लोग डेटा को डिलीट कर सकते हैं। अभी हम लोग एक फंक्शन बनाएंगे जिससे हम लोग डेटा को गेट कर सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पर फंक्शन का नाम देंगे गेट डेटा। तो यहाँ पर दे देते हैं हमारा फंक्शन का नाम, मतलब फंक्शन बना लेते हैं। तो फंक्शन देंगे फन गेट डेटा, और इसका रिटर्न टाइप क्या होगा, इसका रिटर्न टाइप होगा कर्सर। कर्सर मतलब ये एक टाइप का क्वेरी होता है, आप लोग ऐसे समझ लो, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग एक कर्सर जो है रिटर्न करने वाले हैं। तो यहाँ पर पहले तो हम लोग डेटाबेस बना लेंगे। तो डेटाबेस कैसे बनाएंगे, भाल डीबी, और इसका टाइप क्या होगा, SQLite Database. तो इक्वल टू यहाँ पर हम लोग ले लेंगे simply this dot writable database, क्योंकि ये जो डेटाबेस हम लोग बनाए हैं ये राइटेबल डेटाबेस है, क्योंकि इसके अंदर हम लोगों ने डिलीट परफॉर्म कर रहे हैं, डिलीट जो डेटा है उसको परफॉर्म कर रहे हैं, अपडेट डेटा परफॉर्म कर रहे हैं, इसीलिए ये जो डेटाबेस है राइटेबल डेटाबेस है।
ठीक है, क्योंकि इसके अंदर हम लोग डेटा को राइट कर रहे हैं। अगर सिर्फ हम लोग रीड कर सकते तो सिर्फ यहाँ पर रीडेबल डेटाबेस बनाते, इसके अंदर अगर रीडेबल होता हमारा डेटाबेस तो हम लोग ना डिलीट परफॉर्म कर सकते थे, ना हमारा जो है अपडेट परफॉर्म कर सकते थे, ना इंसर्ट परफॉर्म कर सकते थे। क्योंकि हम लोगों ने राइटेबल बनाया है तो इसके अंदर हम लोग सारे जो ऑपरेशंस है जो हम लोगों ने बनाए हैं पहले से वो परफॉर्म कर सकते हैं। अभी हम लोग गेट डेटा बनाएंगे तो पहले हम लोग डेटाबेस को जो है इनिशियलाइज कर दिए है, उसके बाद हम लोग बनाएंगे कर्सर। ये कर्सर एक टाइप का क्वेरी होता है जिसको हम लोग रिटर्न करने वाले हैं। तो यहाँ इसका नाम दे देते हैं कर्सर, और इसका टाइप क्या होने वाला है, इसका टाइप होने वाला कर्सर, कर्सर टाइप का होने वाला है। ओके, अब यहाँ पर हम लोगों को क्वेरी लिखना है तो हम लोग कैसे क्वेरी लिखेंगे, सिंपली लिखेंगे डीबी डॉट और यहाँ पर आप लोगों को रॉ क्वेरी यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और पहले तो हम लोग एक एसक्यूलाइट कोड लिखना पड़ेगा। तो हम लोग जो डेटा के अंदर पूरा जो डेटा है, मतलब डेटाबेस के अंदर जितने भी डेटा है सबको लेना चाहते हैं, तो वो हम लोग कैसे कोड से लिखेंगे, सिंपली यहाँ पर उसके पहले मैं यहाँ पर दे देता हूँ, मतलब कॉमा दे के इसको नल, ठीक है, हमारा जो एरे है उसको हम लोग नल कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो रॉ क्वेरी है इसको हम लोग लिख लेंगे। तो इसको कैसे लिखेंगे, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम, इसके बाद आप लोगों को जो टेबल है उसका नाम दे देना है। टेबल का नाम क्या था, तो हमारे जो टेबल का नाम है सिंपली हम लोग देख सकते हैं स्टूडेंट डिटेल्स हमारे टेबल का नाम है। तो इसको हम लोग कॉपी पेस्ट कर देंगे डायरेक्ट, इससे जो हमारा एरर होने का चांसेस बहुत कम रह जाता है। तो हम लोग यहाँ पर जो है पेस्ट कर देते हैं, क्योंकि डेटाबेस का नाम अगर थोड़ा सा भी चेंज हो जाएगा तो हमारा जो डेटा है वो सिलेक्ट नहीं होगा, मतलब डेटा जो है वो शो नहीं होगा, क्योंकि टेबल का नाम ही अलग है, तो कैसे कहाँ से डेटा वो लेके आएगा। तो ये वाला जो कोड है select star from student details, इससे हमारा जितने भी डिटेल्स है स्टूडेंट का वो सारे डिटेल्स शो हो जाएगा या जो है हम लोग का फेच हो जाएगा। अभी हम लोग को एक कर्सर रिटर्न करना है, तो रिटर्न क्या करेंगे, ये वाला जो कर्सर हम लोगों ने बनाया है इसको रिटर्न कर देंगे सिंपली। तो सिंपली करेंगे रिटर्न कर्सर, ठीक है, हो चुका है। अभी हम लोग और एक काम करेंगे, एक डेटा क्लास बना लेंगे जिससे हमारा जो रिसाइकल एडाप्टर है उसको बनाने में सुविधा हो। तो डेटा क्लास के अंदर यही होगा, मतलब आईडी, नेम और रोल, ठीक है। तो सिंपली हम लोग यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, न्यू के अंदर जाएंगे, कोडलिन क्लास के अंदर जाएंगे, डेटा क्लास सर्च करेंगे और यहाँ पर हम लोग करेंगे स्टूडेंट मॉडल, ठीक है, स्टूडेंट मॉडल। और इसके अंदर हम लोग क्या क्या पास करेंगे, पहले तो हम लोग आईडी पास करेंगे और आईडी का टाइप क्या होगा, आईडी का टाइप होगा इंटीजर टाइप का, तो आईडी एज इंटीजर हम लोग लेंगे। उसके बाद लेंगे नेम, तो नेम क्या लेंगे, नेम हम लोग लेंगे एज ए स्ट्रिंग, और रोल नंबर भी हम लोगों ने स्ट्रिंग की तरह पास किया था, तो सिंपली लेंगे बाहर रोल और इसको हम लोग स्ट्रिंग पास कर देंगे, ठीक है। तो हमारे यहाँ पर जो डेटा क्लास है वो बन के रेडी हो चुका है। अभी हम लोग एक जो है लेआउट बना लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग आ जाएंगे लेआउट रिसोर्स फाइल के अंदर और यहाँ पर इसका नाम दे देंगे। तो यहाँ पर हम लोग इसका नाम दे देते हैं स्टूडेंट लेआउट, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर स्टूडेंट डिटेल्स जो हम लोग का शो होने वाला है तो इसका नाम स्टूडेंट लेआउट ले लेते हैं। ओके, तो इसके अंदर ज़्यादा कुछ हम लोगों का शो नहीं होगा, पहले नाम शो होगा उसके बाद रोल नंबर शो होगा। स्प्लिट करेंगे और यहाँ पर जो हम लोगों ने कांस्टेंट लेआउट है उसको रखने देते हैं। इसके अंदर हम लोग थोड़ा सा पैडिंग दे देते हैं, ठीक है। तो पैडिंग दे देते हैं, पैडिंग 25 dp कर देते हैं और यहाँ पर जो हाइट है उसको कर देंगे रैप कंटेंट। ओके, तो अभी यहाँ पर हम लोग जो है एक लीनियर लेआउट लेंगे और यहाँ पर इसका जो हाइट एंड विड्थ है उसको हम लोग रैप कंटेंट कर देंगे। ओके, और जो हाइट है उसको रैप कंटेंट रखने देंगे, विड्थ को जो है हम लोग मैच पेरेंट कर देते हैं। ओके, तो ये पूरा जो है ले लेगा जगह। और यहाँ पर जो पैडिंग हम लोगों ने 25 dp लिया है इसको थोड़ा कम कर देते हैं, ज़्यादा ही पैडिंग लग गया है तो यहाँ पर 10 dp कर देते हैं, ठीक है। 10 dp होगा तो थोड़ा सा बॉर्डर शो होगा तो अच्छा लगेगा। ओके, इसको चारों तरफ से भी कांस्टेंट कैसे करेंगे, तो यहाँ पर सिंपली करेंगे स्टार्ट टू स्टार्ट ऑफ, तो सिंपली लेंगे start to start of parent, end to end of parent, top to top of, मतलब चारों तरफ से हम लोग को पेरेंट कर देना है, मतलब पेरेंट से ये जो है कांस्टेंट रहेगा, और bottom to bottom of parent. बढ़िया है। तो अभी हम लोगों ने इसको कांस्टेंट कर दिया है, इसका ओरिएंटेशन सेट कर देंगे। तो इसका ओरिएंटेशन क्या होने वाला है, इसका ओरिएंटेशन होगा वर्टिकल, क्योंकि वर्टिकली हम लोग जो है अपना नेम और रोल नंबर को शो करवा वाले हैं। तो सिंपली यहाँ पर लेंगे टेक्स्ट व्यू और जो विड्थ होने वाले इसको मैच पेरेंट करेंगे, हाइट को करेंगे रैप कंटेंट। ओके, और इसके अंदर हम लोग पहले तो एक टेक्स्ट देके देखते कैसा शो हो रहा है। जैसे हम लोग ए बी सी डी कर देते हैं। ओके, तो ऐसा शो हो रहा है, तो इसको हम लोग पहले तो थोड़ा सा बोल्ड करेंगे। तो टेक्स्ट स्टाइल जाएंगे, टेक्स्ट स्टाइल बोल्ड कर लेंगे और टेक्स्ट का जो साइज है तो टेक्स्ट साइज को हम लोग 25 dp कर देंगे। ओके, या एस पी करेंगे क्योंकि हमारा जो टेक्स्ट का यूनिट है टेक्स्ट साइज का वो एस पी में होता है। ओके, और हम लोग कुछ चेंजेस नहीं करेंगे। ओके, तो यहाँ पर जो टेक्स्ट है इसको हम लोग हटा सकते हैं। पहले तो इसका एक आईडी दे देते हैं, तो इसका हम लोग आईडी देंगे स्टूडेंट नेम। ओके, और एक काम करते हैं, हमारा जो लीनियर लेआउट है इसका बैकग्राउंड कलर थोड़ा हम लोग चेंज कर लेते हैं। इससे क्या होगा कि हमारा जो Recycler View है वो थोड़ा अच्छा शो होगा। तो इसका बैकग्राउंड कलर हम लोग कर देते हैं पर्पल वगैरह कर देते हैं। ओके ओके तो हमारा जो कलर है इसके अंदर क्या क्या कलर है हम लोग शो कर लेते हैं एक बार। कलर्स के अंदर हम लोगों का ब्लैक एंड व्हाइट है, तो इसके अंदर हम लोग अलग अलग कलर को ऐड कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग यहाँ पर येलो को ऐड कर सकते हैं, तो हम लोग यहाँ पर येलो कर देते हैं। और यहाँ पर इसको कैसे हम लोग ऐड करेंगे, पहले तो कोई भी एक कलर कोड को हम लोग ना कॉपी पेस्ट कर लेंगे। ये मैं यूज करता हूँ ऐसे कॉपी पेस्ट करेंगे तो यहाँ पर देखते तो इसका जो कलर है वो आ चुका है। तो इसके अंदर आप लोग क्लिक करना है तो सारे जो कलर्स है आप लोग यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि हमको चाहिए येलो, तो आप सिंपली यहाँ पर येलो में क्लिक करेंगे। हमको थोड़ा डार्क येलो चाहिए तो हम लोग डार्क येलो के अंदर ये जो बार है इसको लेके जा सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग डार्क येलो करने वाले हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो जो येलो है बहुत ज़्यादा ब्राइट है, अभी तो हम लोगों ने बहुत ब्राइट किया है। डार्क येलो मतलब क्या, यहाँ पर जो ब्लैक इस पार्ट है वो ज़्यादा होगा, तो हम लोग एकदम ब्राइट येलो कर देते हैं, ठीक है। ओके बढ़िया है। अभी जो है हम लोग इसको कॉल कर लेंगे, ठीक है। तो सिंपली आ जाएंगे हमारे स्टूडेंट लेआउट के अंदर और बैकग्राउंड के अंदर येलो पेस्ट कर देंगे तो देख सकते येलो पे आ चुका है। अभी हम लोग एक काम करते हैं, जो टेक्स्ट है ये टेक्स्ट दे के देखते हैं कि कैसा शो हो रहा है, ठीक है। ए बी सी डी करके देख लेते हैं। ओके बढ़िया शो हो रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ओके तो अभी और एक टेक्स्ट व्यू चाहिए हम लोगों को, हमारा रोल नंबर है उसको शो करवाने के लिए। तो सिंपली लेंगे टेक्स्ट व्यू और विड्थ को करेंगे मैच पेरेंट, हाइट को करेंगे रैप कंटेंट। टेक्स्ट का साइज हम लोग थोड़ा सा कम रखेंगे नेम से, तो टेक्स्ट साइज कर देंगे fifteen D S P. Okay और टेक्स्ट जो है हम लोग एक दे के देखते हैं जैसे कि टेन, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग इसको बोल्ड कर देते हैं, ठीक है। तो टेक्स्ट स्टाइल बोल्ड। ओके अभी हम लोग टेक्स्ट को हटा सकते हैं, तो टेक्स्ट को हम लोग हटा लेते हैं। एक काम करते हैं, हम जो यहाँ पर लीनियर लेआउट है उसके अंदर भी थोड़ा सा पैडिंग कर देते हैं। इससे क्या होगा कि जो साइड में बॉर्डर हम लोग अच्छे से शो होगा। तो पैडिंग देंगे हम लोग फाइव डी पी, थोड़ा कम नहीं देंगे, ज़्यादा नहीं देंगे, फाइव डी पी देंगे। ओके अभी इसका आईडी दे देते हैं रोल नंबर का। तो इसका आईडी क्या देंगे, इसका आईडी दे देते हैं स्टूडेंट रोल। ओके बढ़िया है। अभी हम लोगों को जो है अपना रिसाइकलर एडाप्टर बना लेना है Recycler View के लिए। तो वो हम लोग कैसे बनाएंगे, तो सिंपली यहाँ पर हम लोगों ने सारे काम कर चुके हैं। तो सिंपली आ जाएंगे हमारे यहाँ पर com dot Sunayan Pradhan dot S Q lite tutorial के अंदर, मतलब अपना जो पैकेज नेम है उसके अंदर आ जाना है। जावा के अंदर पैकेज नेम के अंदर आ आने के बाद न्यू के अंदर क्लिक करना है, कोटलिन क्लास एंड फाइल के अंदर आ जाना है। इसके बाद हम लोग देंगे स्टूडेंट नेम दे देंगे, हमारा जो रिसाइकल एडाप्टर होने वाला है। तो यहाँ पर दे देते हैं student recycler adapter, recycler एडाप्टर। ओके, तो यहाँ पर इसका नाम दे चुके हैं स्टूडेंट रिसाइकलर एडाप्टर। तो ये थोड़ा सा बड़ा दिख रहा है नाम, तो इसको ही रखने देते, कोई दिक्कत की बात नहीं है। नाम कितना भी बड़ा हो, पर हाँ आप लोग को आइडेंटिफाई करने में बाद में दिक्कत हो सकता है क्योंकि इतना बड़ा नाम है। ठीक है, तो इसके अंदर क्या क्या पास करेंगे, पहले तो हम लोग लिस्ट पास करेंगे। तो यहाँ पर सिंपली लेंगे भाल लिस्ट, लिस्ट और लिस्ट का टाइप क्या होगा, एरे लिस्ट, और array list of what, array list of हमारा जो मॉडल क्लास है स्टूडेंट मॉडल, वो हम लोग पास कर देंगे। तो सिंपली यहाँ पर पास करेंगे स्टूडेंट मॉडल, और उसके बाद एक कॉन्टेक्स्ट ले लेना है। कॉन्टेक्स्ट आप लोग ले भी सकते हो, नहीं भी ले सकते हो। इसके अंदर हम लोगों को कॉन्टेक्स्ट का उतना ज़्यादा कुछ काम पे नहीं आने वाला है, तो सिंपली हम लोग लेंगे भाल कॉन्टेक्स्ट। कॉन्टेक्स्ट ले लेना जरूरी है क्योंकि बहुत सारे एप्लीकेशन में जरूरी होता है, मतलब ज़्यादातर एप्लीकेशन में कॉन्टेक्स्ट चाहिए होता है। ओके, आप लोगों को पता है कि Recycler View कैसे बनाते हैं, अगर नहीं पता है तो हमारा प्रीवियस वीडियोस देख लेना, क्योंकि उसके अंदर हम लोगों ने बहुत ही डिटेल्स में समझा चुके हैं। वीडियो थोड़ा सा लंबा भी है, तो आप लोग अगर देखोगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगी कैसे जो हमारा Recycler View है वो काम करता है। तो यहाँ पर जो है बुक मार्क हो चुका है, तो इसको हम लोग हटा लेते हैं पहली बात तो। तो सिंपली यहाँ पर डिलीट बुक मार्क करेंगे। ओके, तो अभी हम लोग इसको क्या करेंगे, हमारा जो रिसाइकल एडाप्टर है उससे हम लोग एक्सटेंड करेंगे। तो Recycler View डॉट एडाप्टर और इसके अंदर पास करेंगे हमारा student recycle adapter dot view holder. एक व्यू होल्डर बनाना है जिसके अंदर हमारे जितने भी डेटा है, मतलब जितने भी लेआउट के अंदर हम लोगों ने कंपोनेंट लिया है उसको इनिशियलाइज भी करना है। तो क्रिएट क्लास करेंगे और जो हम लोग स्टूडेंट रिसाइकल एडाप्टर है उसके अंदर करने वाले हैं। ओके, अभी जो हम लोग इसके अंदर क्या पास करेंगे, आइटम व्यू, और आइटम व्यू का टाइप क्या होगा, व्यू, आइटम व्यू, और आइटम व्यू का टाइप व्यू होगा। ओके, तो इसका टाइप दे देते हैं व्यू। ओके, और अभी इसको जो है कर देंगे Recycler View dot view holder और इसके अंदर पास कर देंगे आइटम व्यू। ठीक है, ओके, अभी जो ओवरराइड मेथड्स है या ओवरराइड फंक्शंस, इसको हम लोग ले लेंगे। तो इम्प्लीमेंट मेंबर्स लिखा हुआ आएगा तो हम लोग ओके कर देंगे। पहले बोल रहे हैं हम लोग क्रिएट व्यू होल्डर। ओके, पहले हम लोग जो आसान काम है वो सब कर लेते हैं। ऐसे गेट आइटम काउंट है, ये कौन सा काउंट लेगा, हमारा जो लिस्ट का साइज है वो लेगा। तो सिंपली कर लेंगे हम लोग रिटर्न, तो ये रिटर्न करेगा, इंटीजर रिटर्न करेगा लिस्ट डॉट साइज। ओके, और अभी हम लोग जो है हमारा लेआउट से हमारा जो रिसाइकल एडाप्टर है उसको लिंक करेंगे। वो कैसे करेंगे, सिंपली लेंगे भाल, जैसे हम लोग जो लेआउट बनाए थे स्टूडेंट लेआउट, इसके साथ तो लिंक भी करना है, नहीं तो डेटा कहाँ पे शो होगा, मतलब कौन सा Recycler View का यूज होगा वो तो इसको पता ही नहीं है। तो सिंपली लेंगे भाल और उसके बाद लेंगे view, view equal to layout inflater, layout inflater dot from, from आप लोग पेरेंट डॉट कॉन्टेक्स्ट भी कर सकते हो या नॉर्मल ये वाला जो कॉन्टेक्स्ट है इसको हम लोग पास कर सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पर हम लोग जो पेरेंट है उसका कॉन्टेक्स्ट पास करेंगे, तो पेरेंट डॉट कॉन्टेक्स्ट dot inflate. अब इन्फ्लेट में पहले हम लोग को लेआउट का नाम दे देना है, तो R dot layout dot student layout, okay. उसके बाद हम लोगों को पास करना है हमारा रूट, तो रूट यहाँ पर होने वाला है पेरेंट, और नेक्स्ट में हम लोगों का अटैच टू रूट को फॉल्स कर देना है। और यहाँ पर रिटर्न क्या होने वाला है, व्यू होल्डर रिटर्न होने वाला है, तो सिंपली हम लोग लेंगे रिटर्न व्यू होल्डर और व्यू होल्डर के अंदर व्यू को पास कर देंगे, ठीक है। हमारे जितने भी एरर्स था देख सकते हो हट चुका है। अभी जितने भी कंपोनेंट्स है उसको हम लोग इनिशियलाइज कर देना है। तो पहले हम लोगों ने क्या लिया था, स्टूडेंट का नेम, तो सिंपली लेंगे भाल स्टूडेंट नेम, और इसका टाइप होगा टेक्स्ट व्यू टाइप का, text view equal to item view dot find view by ID R dot I D dot student name, okay. और सेम तरीके से हम लोग स्टूडेंट का रोल नंबर भी ले लेंगे। कैसे लेंगे, स्टूडेंट रोल, और इसका टाइप होगा टेक्स्ट व्यू टाइप का, equal to item view dot find view by ID R dot I D dot student roll. अभी हम लोगों ने जो वेरिएबल बनाया था उसके साथ हमारा जो कंपोनेंट है उसको लिंक कर चुके हैं। अभी बस इसके अंदर जो हमारा टेक्स्ट है उसको सेट करना बाकी है। जो काम हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ऑन बाइंड व्यू होल्डर के अंदर करेंगे। पहले तो हम लोग करंट व्यू बना लेंगे या करंट जो है हम लोग आइटम बना लेंगे। सिंपली लेंगे भाल करंट आइटम, करंट आइटम मतलब लिस्ट का पोजीशन, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर करंट आइटम लेंगे इक्वल टू लिस्ट का पोजीशन, ठीक है, पोजीशन, ठीक है। अभी हम लोग सेट करेंगे हमारे नेम और रोल नंबर। तो कैसे सेट करेंगे, सिंपली लेंगे होल्डर डॉट, यहाँ पर हमारा जो दो वेरिएबल है या जो कंपोनेंट है वो आ चुका है, student name dot text equal to current item dot name, okay. और सेम तरीके से हम लोग holder dot student roll dot text equal to current item dot roll, ठीक है, पास कर दिए। अभी हम लोग और एक काम करते हैं, जब भी हमारा जो पूरा लिस्ट है, लिस्ट के अंदर जो लेआउट है इसमें क्लिक करेगा कोई भी बंदा तो क्या होगा कि उसको जो है आईडी शो करेगा, हमारा जो स्टूडेंट का आईडी है वो शो करेगा। वो हम लोग करना चाहते हैं, या हम लोग नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, पर मैं आप लोग को शो करवाना चाहता हूँ, इसीलिए जो है मैं ऐसे करूँगा holder dot item view dot on click listener. ये इससे मतलब क्या है, होल्डर का जो आइटम व्यू है, आइटम व्यू मतलब पूरा जो लेआउट है, ये वाला जो लेआउट पूरा है, इसमें जब क्लिक होगा तब क्या शो होगा, तब ये शो होगा, एक टोस्ट शो होगा। टोस्ट क्या शो होगा, तो पहले तो हम लोगों को कॉन्टेक्स्ट पास करना है, तो कॉन्टेक्स्ट क्या पास करेंगे, कॉन्टेक्स्ट को कॉन्टेक्स्ट पास करेंगे जो हम लोगों ने कॉन्टेक्स्ट लिया था, और उसके अंदर पास करेंगे हम लोग करंट आइटम dot I D, और अभी इसको टू स्ट्रिंग में करना पड़ेगा क्योंकि वो इंटीजर में है, इसको हम लोग टू स्ट्रिंग पास कर देंगे, ठीक है, बढ़िया है। तो यहाँ पर हम लोगों का जो स्टूडेंट रिसाइकल एडाप्टर है वो बन चुका है, मतलब रिसाइकल एडाप्टर बन चुका है, अभी Recycler View बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे, एक जो है हमारा एक्टिविटी बना लेंगे जहाँ पे हमारा डेटा है वो शो होने वाला है। तो सिंपली एक एक्टिविटी बनाएंगे, कैसे बनाएंगे, एक्टिविटी के अंदर आएंगे, न्यू के अंदर आके फिर हम लोग पहले न्यू के अंदर आना है, उसके बाद एक्टिविटी के अंदर आना है, उसके बाद आना है एम्प्टी व्यूज एक्टिविटी, और यहाँ पर कर लेना है व्यू एक्टिविटी, इसका नाम दे देते हैं हम लोग व्यू एक्टिविटी, ठीक है, व्यू एक्टिविटी, ओके। तो कैपिटल में हो गया, तो सिंपली लेंगे व्यू एक्टिविटी, ओके। तो अभी हम लोग इसको फिनिश करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग ग्रेडल बिल्ड होने में टाइम लगेगा क्योंकि नया एक्टिविटी का हम लोगों ने यहाँ पर इनिशियलाइज किया है या बना लिया है। तो हम लोग स्प्लिट के अंदर आएंगे, तो पहले थोड़ा सा टाइम देंगे, इतना टाइम तो पहले नहीं लगता था, अभी ज़्यादा टाइम लगता है ग्रेडल बिल्ड होने में, पता नहीं क्यों। मेरा तो अभी सिक्सटीन जी बी का रैम भी है लैपटॉप के अंदर, मैंने रैम को एक्सटेंड किया क्योंकि android studio eight G B RAM पे नहीं चलता है, बहुत ही दिक्कत होता है। तो अभी हम लोग यहाँ पर कॉन्फ़िगर हो रहा है थोड़ा सा, तो टाइम देते हैं कॉन्फ़िगर होने के लिए, ओके। तो अभी हम लोग ग्रेडल बिल्ड कंप्लीट हो चुका है, ओके कंप्लीट हो चुका है। अभी क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर जो है एक Recycler View ले लेंगे क्योंकि यहाँ पर एक ही काम करने वाले कि हमारा जो डेटा है उसको शो करने वाले, तो Recycler View के अंदर शो करेंगे, इसका विड्थ और हाइट को मैच पेरेंट कर देंगे और इसको चारों तरफ से कांस्टेंट कर देंगे। उसके पहले इसका एक हम लोग आईडी दे देते हैं, तो आईडी दे देंगे स्टूडेंट आरवी, Recycler View है तो इसीलिए हम लोग स्टूडेंट आरवी कर देते हैं आईडी का नेम, ओके। उसको चारों तरफ से कांस्टेंट कैसे करेंगे, ऐसे क्लिक करके कर सकते हैं हम लोग, तो क्लिक करके कर लेंगे, top to top of, bottom to bottom of, start to start of और एंड टू एंड ऑफ। देखना एक एक कोड जो है यहाँ पर आ चुका है, सारे कोड आ चुका है यहाँ पर, ठीक है, ओके। यहाँ पर हम लोगों ने जो Recycler View है उसको ले चुके हैं। अभी हम लोग हमारा जो व्यू एक्टिविटी है इसके अंदर आ जाएंगे और इसके अंदर आने के बाद कुछ चीज़ें हम लोग इनिशियलाइज कर देंगे। जैसे कि हमारा जो Recycler View है पहले तो इसको हम लोग ले लेंगे, तो कैसे लेंगे, private let init var student RV, और इसका टाइप क्या होगा, Recycler View टाइप का। उसके बाद हम लोग एक लिस्ट बना लेंगे जिसका टाइप होगा एरे लिस्ट, तो प्राइवेट लेट इनिट var list, और लिस्ट का टाइप क्या होगा, एरे लिस्ट टाइप का, और इसका एरे लिस्ट का टाइप क्या होगा, एरे लिस्ट का टाइप होगा यहाँ पर स्टूडेंट मॉडल, ठीक है, ओके। और लास्ट में बना लेंगे हमारा एडाप्टर, तो सिंपली लेंगे प्राइवेट लेट इनिट var adapter, और एडाप्टर होगा स्टूडेंट रिसाइकल एडाप्टर, ठीक है, ओके। अभी जो तीनों चीज़ें हम लोगों ने बनाए हैं, तीनों जो यहाँ पर वेरिएबल बनाए हैं, मतलब लेट इनिशियलाइज करके, तो इसको हम लोगों को डिफाइन कर देना है। तो जैसे पहले हम लोग का स्टूडेंट आरवी है तो इसको हम लोग डिफाइन कर देते हैं, student RV equal to find view by ID R dot I D dot student RV, स्टूडेंट आरवी, ओके। और उसके बाद क्या है, उसके बाद लिस्ट है, तो लिस्ट को हम लोग एरे लिस्ट है ये, तो एरे लिस्ट पास कर देंगे। और नेक्स्ट क्या है, एडाप्टर, तो एडाप्टर बना लेना है, तो सिंपली लेंगे adapter equal to student adapter. और इसके अंदर क्या क्या पास होगा, पहले तो हमारा लिस्ट पास होगा और उसके बाद पास होगा कॉन्टेक्स्ट, कॉन्टेक्स्ट मतलब दिस, ठीक है। हमारे जितने भी एरर्स था देख सकते हो हट चुका है, ओके। और ये वाला जो एरर है वो जो है बग है android studio का, बढ़िया है। अभी यहाँ पर हम लोग एक लेआउट मैनेजर बना लेना है, तो सिंपली लेंगे भाल लेआउट मैनेजर। यहाँ पर हम लोग को डिफाइन करना है कि हम जो डेटा शो करवाने वाले हैं वो वर्टिकली करने वाले हैं, हॉरिजॉन्टली करने वाले हैं या ग्रिड के आकार में करने वाले हैं। तो हम लोग यहाँ पर सिंपली जो है वर्टिकली करने वाले हैं तो वर्टिकल लेआउट ले लेंगे या लीनियर लेआउट ले लेंगे। तो सिंपली लेंगे layout manager equal to linear layout manager और इसके अंदर क्या पास करेंगे, इसके अंदर हम लोग पास कर देंगे दिस, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग का लेआउट मैनेजर हो चुका है, ठीक है। ये नॉर्मली लीनियर लेआउट मैनेजर है और अगर आप लोग नॉर्मली लीनियर लेआउट मैनेजर के अंदर दिस पास कर देते हो और कोई भी इसका ओरिएंटेशन सेट नहीं कर सकते हो तो ये वर्टिकली ही हम लोग का शो होता है। डिफॉल्ट में ये वर्टिकल रहता है। अगर हम लोग चाहते हैं तो हॉरिजॉन्टली भी इसको शो करवा सकते हैं, पर हॉरिजॉन्टली अच्छा नहीं दिखेगा। हम लोगों ने जो लेआउट है, मतलब हमारा जो स्टूडेंट लेआउट है उसको ऐसे डिजाइन नहीं किया कि वो हॉरिजॉन्टली शो करवा पाए। तो अभी जो हम लोग एडाप्टर और लेआउट मैनेजर बनाए हैं उसको हम लोग स्टूडेंट आरबी के एडाप्टर और लेआउट मैनेजर के अंदर सेट कर देंगे। तो उसको कैसे करेंगे, सिंपली लेंगे हमारा student RB dot layout manager equal to layout manager, ठीक है, और student RB dot adapter equal to adapter. तो ये वाले कोड से तो हमारा जो Recycler View है उसका सेटअप हो चुका है कंप्लीट। अभी क्या करना है, हमारा जो लिस्ट है इसके अंदर डेटा को इंसर्ट करना है। जो डेटा हमारे डेटाबेस के अंदर है, मतलब SQLite Database है उसके अंदर है, तो हम लोग कैसे करेंगे, उसके लिए हम लोग सिंपली एक फंक्शन बना लेंगे और फंक्शन के अंदर हम लोग सारे कोड करने वाले। इसके अंदर अगर करेंगे तो थोड़ा सा मेसी हो जाएगा कोड, तो सिंपली हमारे एक फंक्शन बना लेंगे। तो फंक्शन लेंगे डिस्प्ले डेटा, ठीक है, और यहाँ पर ऑल्ट एंटर करने से हमारा एक ऑप्शन आएगा क्रिएट फंक्शन, तो हम लोग फंक्शन क्रिएट कर चुके हैं। पहले तो हम लोग एक भाल बना लेंगे, मतलब वैल्यू बना लेंगे, और हम लोग को पहले काम करना है, हमारा जो डेटाबेस है उसको बना लेना है। तो सिंपली लेंगे प्राइवेट लेट निर्भर, और हमारा जो डीबी हेल्पर है इसको कॉल करना है। वो हम लोग कैसे करेंगे, सिंपली लेंगे डीबी हेल्पर और इसका टाइप क्या होगा, डीबी हेल्पर, ओके। तो हम लोग एक वेरिएबल बना लिए हैं जिसका नाम है डीबी हेल्पर और जिसका टाइप है हमारा जो क्लास हम लोगों ने बनाया था डीबी हेल्पर क्लास, वो हम लोगों ने इनिशियलाइज कर दिया है। अभी इसको डिफाइन करना है तो डिफाइन कैसे करेंगे, सिंपली आएंगे यहाँ पर और सिंपली सर्च करेंगे DB helper, DB helper equal to DB helper, okay. उसके अंदर कॉन्टेक्स्ट पास करना है, कॉन्टेक्स्ट क्या होने वाला है, दिस, ठीक है। अभी हम लोग लेंगे भाल, मतलब हमारा जो डिस्प्ले डेटा के अंदर आ जाएंगे और इसके अंदर लेंगे एक वैल्यू, मतलब वैल्यू बना लेंगे, इसका नाम देंगे कर्सर, कर्सर, और कर्सर का टाइप क्या होगा, कर्सर का टाइप होगा कर्सर टाइप। ओके, तो इसका हम लोग लेंगे DB helper dot get data, ठीक है, क्योंकि इससे हमारा जो डेटा है जो हम लोगों ने क्वेरी लिखा था यहाँ पर select star from student data या स्टूडेंट डिटेल्स, ये वाला जो क्वेरी हम लोगों ने लिखा था इससे जो है हम लोगों का क्वेरी यहाँ पर आ चुका है, ठीक है, हमारे जो व्यू एक्टिविटी के अंदर आ चुका है। अभी हम लोगों को चेक करना है हमारा जो कर्सर है उसके अंदर कोई डेटा एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है। अगर नहीं करता है तो हमारा शो नहीं होगा, टोस्ट शो होगा कि डेटा है ही नहीं। अगर डेटा है तो हम लोग का जो डेटा है वो लिस्ट के अंदर हम लोग सेट कर देंगे। तो वो कैसे करेंगे, तो सिंपली हम लोग लेंगे इफ़ हमारा जो कर्सर है वो उसका जो काउंट है, मतलब कर्सर के अंदर जितने भी वैल्यूज़ है वो अगर जीरो है तो यहाँ पर हम लोग एक टोस्ट शो होगा। तो क्या टोस्ट शो होगा, तो सिंपली लेंगे toast this no data exist, ठीक है, ऐसा कर देंगे नो डेटा एग्जिस्ट्स, ठीक है, बढ़िया है। अगर हम लोगों का जो कर्सर है उसका काउंट जीरो नहीं है, जीरो नहीं है मतलब क्या, माइनस में तो हो नहीं सकता, तो अगर हम लोगों का वन टू थ्री फोर ऐसा अगर अनलिमिटेड हो तो क्या होगा, तो सिंपली लेंगे एल्स, अगर जीरो ना हो तो क्या होगा, तो हमारा जो हम लोग लेंगे यहाँ पर व्हाइल, तो यहाँ पर हम लोग लूप लगाएंगे जो होने वाला है व्हाइल लूप। तो ठीक है, इसके अंदर हम लोग क्या लेंगे, इसके अंदर हम लोग ले लेंगे cursor dot move to next. इससे क्या होगा कि हमारा कर्सर के अंदर जितने भी डेटा है वो एक एक करके, मतलब मूव टू नेक्स्ट का मतलब क्या है कि एक एक करके जो है लगातार डाटा को ऐड करता रहेगा जितना डेटा हमारा एग्जिस्ट करेगा। तो सिंपली हम लोग व्हाइल लूप बना चुके हैं यहाँ पर, और यहाँ पर उसके बाद लिस्ट के अंदर हम लोग ऐड कर लेंगे लिस्ट डॉट ऐड। इसके बाद हम लोग एलिमेंट ऐड करना है, एलिमेंट का टाइप क्या है, स्टूडेंट मॉडल, तो सिंपली लेंगे स्टूडेंट मॉडल, और इसके अंदर पहले तो हम लोग को आईडी पास करना है। तो यहाँ पर बहुत ही एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, हम लोग यहाँ पर आईडी कैसे पास करेंगे तो मैं आप लोगों को पहले शो कर पाता हूँ चीज़ें, ठीक है। तो पहले हम लोग आ जाएंगे डीबी हेल्पर के अंदर, ठीक है। तो अभी हम लोग जो हमारा आईडी पास करना है या नेम पास करना है वो हम लोग एज ए जीरो वन टू करके पास करेंगे। कैसे पास करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर पहले हम लोग जो स्टूडेंट डिटेल्स है उसके अंदर टेबल के अंदर जो कॉलम हम लोगों ने बनाया था, पहले था आईडी का कॉलम, उसके बाद था नेम और उसके बाद था रोल। आप लोग ये चीज़ याद रखना, अगर आईडी पहला है तो इसका जो इंडेक्स होने वाला है, आईडी का इंडेक्स वो होने वाला है जीरो, नेम का इंडेक्स होने वाला है वन और रोल नंबर का इंडेक्स होने वाला है टू, ठीक है। इसी हिसाब से हम लोग यहाँ पर जो व्यू एक्टिविटी है उसके अंदर डेटा को इंसर्ट करेंगे। तो ये कैसे इंसर्ट करेंगे, सिंपली लेंगे कर्सर डॉट गेट इंट, क्योंकि पहला वैल्यू इंटीजर है तो गेट इंट लेंगे और इसका इंडेक्स पास करेंगे। इंडेक्स क्या है इसका, इंडेक्स है जीरो, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग लेंगे कर्सर, ठीक है, डॉट, यहाँ पर क्या लेंगे आप लोग थोड़ा सोच के बताओ, क्योंकि ये इंटीजर वैल्यू था तो इसको हम लोगों ने गेट इंट लिया है, पर नेक्स्ट वैल्यू यहाँ पर क्या है, स्ट्रिंग वैल्यू है, तो सिंपली लेंगे गेट स्ट्रिंग। ओके, तो हम सिंपली ले लेते हैं गेट स्ट्रिंग और इसका टाइप क्या होने वाला है, मतलब इसका जो इंडेक्स होने वाला है क्या है, वन, ठीक है। और लास्ट में क्या है, लास्ट में हम लोगों का रोल नंबर, तो सिंपली लेंगे हम लोग कर्सर डॉट गेट स्ट्रिंग, क्योंकि रोल नंबर भी एज ए स्ट्रिंग हम लोगों ने पास किया है, और इसका जो इंडेक्स है ये टू होने वाला है। तो अभी देख सकते हो हमारे लिस्ट के अंदर डेटा है वो सेट हो चुका है। अभी हम लोग व्हाइल लूप के बाहर आएंगे, बाहर आने के बाद नोटिफाई कर देंगे एडाप्टर को कि हमारा जो डेटा है वो चेंज हो चुका है। तो adapter dot notify data set changed, ठीक है, इसको हम लोग ले लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारा जो Recycler View है वो प्रॉपरली काम करेगा और लिस्ट के अंदर जो डेटा है वो सेट हो चुका है इससे, इस कोड से, ठीक है। तो अभी हम लोग एक काम करना है, लास्ट काम। तो यहाँ पर सारे चीज़ों को हम लोग क्लोज कर लेंगे, तो क्लोज ऑल टैब करेंगे, सिंपली आ जाएंगे हमारे मेन एक्टिविटी के अंदर और एक्टिविटी मेन के अंदर। इसके अंदर हम लोग एक बटन ले लेंगे जिससे हमारा जो व्यू एक्टिविटी है उसको हम लोग ओपन कर सकते हैं। तो जैसे कि हम लोग यहाँ पर कहते हैं go to delete, go to update, तो यहाँ पर गो टू व्यू कर देंगे, एक बटन का नाम दे देंगे। तो सिंपली यहाँ पर इसको कॉपी करके पेस्ट कर लेंगे नीचे, ओके। और यहाँ पर कर देते हैं गो टू व्यू, ओके। और इसका जो टेक्स्ट है इसको भी चेंज कर देते हैं, व्यू कर देते हैं इसको, view, okay, go to view हो चुका है। और अभी हम लोग आ जाएंगे मेन एक्टिविटी के अंदर और इसके अंदर आने के बाद सिंपली लेंगे यहाँ पर पहले तो इसका जो कंपोनेंट है उसको आज वेरिएबल बना लेंगे पहले एक private let init var go to view, और इसका टाइप क्या होने वाला है, बटन टाइप का होने वाला है ये। तो अभी हम लोग इसको डिफाइन करेंगे, कैसे डिफाइन करेंगे, यहाँ पर आ जाएंगे, सिंपली करेंगे go to view equal to find view by ID r dot I D dot go to view, okay, बढ़िया है। अभी हम लोग जब इसको क्लिक करेंगे तो क्या होगा वो हम लोग दिखा देंगे। Go to view dot on click listener start activity, कौन सा एक्टिविटी स्टार्ट होगा, हमारा जो व्यू एक्टिविटी है वो स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर लेंगे इंटेंट, क्योंकि एक एक्टिविटी से और एक एक्टिविटी में जाने के लिए हम लोग को इंटेंट का जरूरत पड़ता है। तो सिंपली लेंगे इंटेंट, पहले तो लेंगे कहाँ से जाएगा, दिस मतलब इसी एक्टिविटी से जाएगा, कहाँ जाएगा, व्यू एक्टिविटी के अंदर। सिंपली लेंगे view activity class dot java, okay. चलो यहाँ पर हम लोग का काम हो चुका है कंप्लीट। तो अभी हम लोग रन करेंगे एप्लीकेशन को, देखते हैं कितने टाइम में हमारा जो एप्लीकेशन है रन हो सकता है। तो अभी जो हम लोग का डिवाइस है वो आ चुका है, देखते हैं हमारा जो गेट बिल्ड होगा, अभी बहुत सारे काम होगा, उसके बाद जो हमारा एप्लीकेशन है वो रन होगा। तो अगर हम लोग का एप्लीकेशन सक्सेसफुली रन होता है तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं होता है तो हम लोग बग को फिक्स करेंगे और उसके बाद फिर से रन करेंगे। तो यहाँ पर जो हमारा इंस्टॉल का ऑप्शन आ चुका है, देखते हैं हमारा एप्लीकेशन रन होता है कि नहीं।
ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग का इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ा सा टाइम देंगे इंस्टॉल होने के लिए। ओके, यहाँ पर जो है हम लोगों का एक्टिविटी रन हो जाना चाहिए क्योंकि हमारा डिवाइस आ चुका है। ओके, हमारा जो ऐप है वो रन हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग सिंपली करेंगे गो टू व्यू के अंदर। ओके, तो यहाँ पर देख सकते हो हमारा जितने भी डेटा था वो आ चुका है। और पहले हम लोग आप लोगों को डेटाबेस है उसको हम लोग दिखा देते हैं आप लोगों को। तो ऐप इंस्पेक्शन के अंदर जाएंगे, सिलेक्ट प्रोसेस के अंदर आएंगे तो देख सकते हो यहाँ पर नो डिवाइस सिलेक्टेड लिखा है। तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे और एक बार इसको रन कर देंगे, ठीक है। और एक बार रन करने से क्या होगा कि जहाँ शायद हमारा जो डिवाइस है वो ये डिटेक्ट कर पाए, ठीक है। डिटेक्ट कर लिया, देख सकते हो अभी ये डिटेक्ट कर चुका है। ओके, तो यहाँ पर डेटाबेस के अंदर आ जाएंगे तो सिंपली आएंगे गो टू व्यू के अंदर। ओके, तो पहले हम लोग अपना जो डेटाबेस को बड़ा कर लेते हैं थोड़ा सा। टेबल के अंदर आएंगे तो देख सकते हो हमारा जितने भी डेटा है, सुनैन प्रधान, सैकत पालित, रोहित, रवि कुमार और गलू, ठीक है, सब आ चुका है। तो देख सकते हो यहाँ पर आ चुका है सुनैन प्रधान, ठीक है, सारा डेटा आ चुका है, उसका रोल नंबर भी आ चुका है और बैकग्राउंड येलो भी हो चुका है, जो बढ़िया लग रहा है देखने में। अभी हम लोग दो तीन एक्सपेरिमेंट करेंगे। क्या एक्सपेरिमेंट करेंगे, पहले हम लोग इंसर्ट करके देखेंगे, ठीक है। तो हम लोग पहले एक नाम इंसर्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग एक नाम ले लेते हैं ए बी सी डी, ठीक है। ए बी सी डी नाम से एक नाम ले लेते हैं, उसका रोल नंबर भी होगा जीरो जीरो, ठीक है। इसका रोल नंबर भी ले लेते हैं जीरो जीरो। ओके, तो यहाँ पर हम लोग सेव करेंगे तो डेटा इंसर्टेड लिखा है। तो हम लोग सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पर जाएंगे गो टू व्यू के अंदर, देखते हैं ये ऐड हुआ है कि नहीं। तो देख सकते हो ए बी सी डी हो चुका है और ऐड भी हो चुका है, जीरो हो चुका है, ठीक है, इसका जो रोल नंबर है, बढ़िया। ओके, तो यहाँ पर ये रोटेट हो चुका है तो इसको हम लोग रोटेट कर लेंगे, ठीक है, आ चुका है। अब इसको बैक कर लेते हैं। अभी क्या करेंगे, हमारे जो गोलू है ना इसको डिलीट करेंगे, ठीक है। गोलू को डिलीट करके देखते हैं। तो गोलू का आईडी क्या है, तो सिंपली हम लोग आएंगे ऐप इंस्पेक्शन के अंदर, तो गोलू का आईडी है यहाँ पर सिक्स, ठीक है। तो आप लोग बोलोगे यार अपना जो नया डेटा हम लोग ने ऐड किया कहाँ गया, क्योंकि हम लोग ने रिफ्रेश नहीं किया। रिफ्रेश करेंगे तो नया डेटा आ चुका है, देख सकते हो। ओके, तो लाइव अपडेट्स के अंदर हम लोग क्लिक कर लेंगे। ओके, पहले हम लोग गोलू को डिलीट करेंगे, तो गोलू का आईडी है सिक्स, तो सिक्स आईडी को डिलीट करके देखते हैं गोलू का शो होता है कि नहीं, क्योंकि अगर हम लोग अभी गो टू व्यू करेंगे तो गोलू शो हो रहा है, तो गोलू को डिलीट करके देखते हैं। तो अभी सिंपली आएंगे गो टू डिलीट के अंदर, गोलू का आईडी है सिक्स, करेंगे डिलीट, तो डेटा डिलीट लिखा हुआ आ रहा है। अभी हम लोग बैक करेंगे, सिंपली करेंगे गो टू व्यू के अंदर, देख सकते हो जो गोलू है उसका डेटा चला गया है। अभी ए बी सी डी को भी डिलीट कर सकते हैं या चेंज कर सकते हैं। तो सिंपली आएंगे गो टू अपडेट के अंदर, अपडेट करके देखते हैं चेंज अपडेट होता है कि नहीं। तो इसका जो आईडी है वो सेवन है, ए बी सी डी और जीरो है, तो इसको हम लोग चेंज कर देते हैं। पहले आईडी तो सेवन ले लेंगे, नेम दे देते हैं, नेम दे देते हैं रॉकी, ठीक है, रॉकी नेम दे देते हैं और इसका रोल नंबर दे देते हैं हंड्रेड और इसको करेंगे अपडेट। तो सिंपली आ जाएंगे अपडेट में क्लिक करेंगे तो देख सकते हो डेटा अपडेट लिखा हुआ आ रहा है। तो अभी देख सकते हैं हमारा जो ए बी सी डी वो रॉकी बन चुका है कि नहीं। तो सिंपली आएंगे तो देख सकते हो रॉकी बन चुका है और इसका जो रोल नंबर है वो भी हंड्रेड बन चुका है। तो हमारा जितने भी कंपोनेंट है, save, go to, update, delete, view, सब कुछ जो हम लोगों का काम कर रहा है, मतलब सेव, अपडेट, डिलीट, व्यू सब कुछ हम लोगों ने यहाँ पर इम्प्लीमेंट कर चुके हैं हमारी ये कोर्स के अंदर। तो इसके लिए एक तालियां बनना चाहिए, नीचे लिख दो कॉन्ग्रेचुलेसन, क्योंकि हमारा जो एसक्यूलाइट के अंदर जितने भी ऑपरेशंस होते हैं सब हम लोगों ने यहाँ पर परफॉर्म कर चुके हैं।
तो गाइस आप लोग कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके बताना कि कैसा लग रहा है आप लोगों को ये प्लेलिस्ट, ये वीडियो कैसा लगा वो भी आप लोग जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ और नया टॉपिक हम लोग कवर करने वाले हैं। तो चलो आप लोग जो ये जो प्लेलिस्ट है उसको एक्सेस कर लेना, इसको सेव कर लेना अपना फेवरेट प्लेलिस्ट के अंदर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।